हेलो स्टुडेंट्स अपना गुल कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम करने वाले हैं हमारे क्लास एट नाव दे बेच के जो हम आरे सगरवाल जो इस्टेंडर बुक है उसके स लेंड़ेश्ञक के बसमेंदर रेक्चा से ऩवालेस्टन लमबर एक वाप लोगों से एक सब्सक्राव तो, आप लोगों ने तो आप यह तो आप जाने पड़र वीडियो को देखी मैं पूरा अरलग से एक बारेक्चेर बना रहा है तो अब खुत करने की सोलुशन को फिर भी नहीं आता है तो फिर क्या कर सकते हुआ अब यहाँ पर सुलुशन देख सकते हुआ चलिए हम सुरू करते हैं तो महां पर मैने आप लोगों को तींचा नोट बताए है तो नोटस्थपर हमें क्रेसला सो रह्त हो सब्सक्राइब यां नबर कर सकते हैं तो यह नंबर सबस्क्राइं तो टोवटे अनुफच में सब्तास्प। 3 upon 8 में जो भी ग्रेटर है उसको रेड़ वाले मारकर से सर्कल बना रहा हूं फिर माइनस 2 upon 9 और 0 तो यह भी हमने देखा है कि जितने भी negative numbers होते हैं वह सारे के सारे 0 से तो क्या होते हैं छोटे ही होते तो जब जी माइनस 2 upon 9 नेगेटिव नंबर है तो यह 0 से तो छोटा ही होगा तो बड़ा क्या होगा जीरो होगा अब यह बात भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी होगा अब यहां पर एक negative नंबर हो पॉजिटिव नंबर है तो पॉजिटिव नंबर ओल्गेज क्या होगा चैसे नूमेरेटर बड़ा है माइनस 5 की नूमेरिकल वेल्यू बड़ी है इसलिए वह छोटा हो जाया जैसे जैसे मेगेटिव में नंबर बड़ा होता जाता है तो यहां क्या है माइनस 5 माइनस 4 upon 7 क्या होगा माइनस 5 upon 7 से ग्रेटर होगा आई होब यह बात भी आप लोगों को स हमें क्या करना है इसको इससे क्रोस मल्टिप्लाई करना है 2 4 जा कितना होगा 8 होगा फिर इसको इससे क्रोस मल्टिप्लाई करना है 3 3 जा 9 होगा 9 बड़ा होता है जिस साइड वाला रेस्ना नंबर मतलब जिस साइड वाला पार्ट के आ रहा है बड़ा आ रहा है वहला रेस 1 के बीच में कहीं आएगा पई माइनस 1 बाइटू का मतलब क्या है जिरो और 1 के बीच को भीला हाफ है ना तो अब देखो which of the two rest the number is greater in the given pair यह कुछ pairs given हैं इन में से कौन सा बढ़ा है यह में बताना है तो इसको find करने के लिए हमारे को जो पैथर फोलो करना वो यह है कि पहले हमें दोनों के denominators को equal बनाना पड़ेगा और किसके equal इन दोनों का जो भी LCM आ रहा होगा जोसे 3 और 7 का जो भी LCM है उसके equal बनाना है और एक पार equal बन जाएगा फिर numerator को compare करना है और हमें बता देना कि कौन सा बढ़ा है कौन सा छोटा है तो देखो 3 और 7 का जो LCM आएगा 21 आएगा तो हमें क्या करना है इस 3 को भी 21 बनाना है और यहां इस 7 को भी क्या बनाना है 21 बनाना है तो हमें 7 को 21 बनाने के लिए 3 से multiply करना पड़ेगा 3 को 21 बनाने के लिए 7 से multiply करना पड़ेगा अगर denominator को 7 से multiply या 3 से multiply किया तो numerator को भी वही करना पड़ेगा तो यहां पर minus 4 multiply 7 हो जाएगा, यहां पर minus 8 multiply 3 हो जाएगा, तो ऊपर कितना हो गया, minus 28 हो गया, और नीचे इधर minus 24 हो गया, अब दोनों के denominator क्या हो चुके, equal, अब जिसका numerator बढ़ा, वो अला रहसना number बढ़ा, तो देखो minus 24 क्या होगा, greater होगा, किस से, minus 5 upon 7 यह वाला number क्या हो जाएगा, greater हो जाएगा, I hope आप लोगों को समझ में आगया होगा, same काम यहां भी करने हैं हमारे को, तो 9 और 8 का जब आप क्या लोगे, LCM लोगे, तो वो आएगा 72, तो minus 7, मतलब 7 upon 9, minus 9 है, इसको भी हमें 72 बनाना है, और minus 5 upon 8 में 8 है, इसको भी हमें क्या बनाना है, 72 बनाना है, तो minus 8 को 7, तो इसको बनाने के लिए, हमें minus 8 से multiply करना पड़ेगा, क्यों, व्योंकि minus minus प्लस हो जाएगा, और 7, 8 जा 72, और 8 को अगर हमें बनाना 72, तो 9 से multiply करना पड़ेगा, तो उपर भी हमें क्या करना पड़ेगा, 9 से multiply, यहां में हमारे को, minus 8 से multiply करना पड़ेगा, तो देखो, उपर दो हो गया minus 56, और इधर हो गया minus 45, तो यहां negative में यह क्या है? बढ़ा है, मतलब negative में यह छोटा है, और negative में यह बढ़ा है, same ये वाले question से इनको भी जल्दी-जल्दी solve कर लेते हैं 3 और 5 का जो लCM होगा वो कितना होगा 15 होगा तो इसको भी 15 बनाना है तो इसको 15 बनाने के लिए 5 से multiply करना पड़ेगा उपर भी 5 से multiply करेंगे तो minus 5 बन जाएगा और इसको अगर क्या बनाना है हमारे को 15 बनाना है तो ये negative का है तो इसको क्या करना पड़ेगा minus के 3 से multiply करना पड़ेगा तो उपर भी minus के 3 से multiply करना पड़ेगा तो उपर बन गया minus का 12 और नीचे बन गया 15 अब देखो दोनो रेस्ता numbers के denominators equal बन चुके हैं denominator equal होंगे तो numerator को compare करना है तो minus 5 minus 12 के competition में क्या होगा बड़ा होगा क्यों क्यों क्योंकि minus में छोटा है तो यहाँ पर minus 5 upon 15 जो एक्चल में किसका number था इसका था minus 1 upon 3 का तो यह वाला जो होगा minus 1 upon 3 यह हमारा क्या हो जाएगा greater 1 हो जाएगा I hope आप लोगों को यह भी समझ में आगया होगा अब इनको करते हैं इसको तो आप डाइडेक्ट भी कर सकते हैं negative negative दोनों negative है तो एक्चल में वो रेस्तन number क्या होगा positive होगा और यहाँ पर क्या दे रखाया है यह रेस्तन नंबर negative है यह positive है तो definitely जो positive वाला रेस्तन नंबर होगा वो क्या होगा greater होगा यह हम उल्रेड़ी जानते है कि एक positive एक negative नंबर में positive नंबर हमें सा negative नंबर से बढ़ा ही होता है तो इसको डाइडेक्ट भी कर सकते हो आप चाहो तो इस प्रोपर तरीक से भी करके देख लेना अब इनको solve करते है तो देखो 5 और 10 calcium कितना आएगा 10 आएगा तो हमें क्या करना है 4 upon minus 5 इस minus 5 को भी 10 बनाना है ठीक है यह मार कर ऐसा ही minus 7 upon 10 तो यह तो already 10 बनावा है तो इसको हम क्या करें माइनस के 2 से multiply कर दे तो उपर भी क्या करना पड़ेगा माइनस के 2 से multiply करना पड़ेगा उपर माइनस का 8 हो गया तो यह minus 8 upon 10 है minus 7 upon 10 है तो minus 7 negative में चोटा है इसलिए यह बढ़ा होगा तो हम बोल सकते है कि minus का 7 upon 10 यह वाला रहसना नंबर क्या होगा बढ़ा होगा किसके 5 बनाने के लिए हम क्या करें इसको भी 5 से multiply कर देते हैं इसको भी 5 से तो यह बन गया माइनस का 15 upon 5 और यह माइनस का 12 upon 5 तो देखो कोनों दोनों questions आप लोगों के समझ में आगए ओंगे इनको नोट कर लीजे नेक्स लाइट पर हम लोग question और हैसनल नमबर्स क्या उआउगे इक्वल होंगे यह तो आमने डाइडेक्ट एसे ही कर लिया अब इसको देखो इसमें भी क्या कुछ हो रहा है क्या तो इसको कैसे सोल करें वो ध्यांसे समझ ना देखो क्यों यह फर्धर आगी सिंप्लिफाई हो रहा है इसमें 7 से आपके थी अगर आप लोगों याद हो तो माइनस पी अपावन क्यू बोलो या। फॉर ओं ऐस इंगार होते हैं सेमीं नेचे नेगेटिव यह उपर ओखेंटियृ फूरे रहत्नान नंबर को negative बना रहा है यह पूरे rational number को negative बना रहा है वेल्यू तो कितनी है 5 upon 13 5 upon 13 है तो बोल देंगे यह दोनों के दोनों rational numbers के आपस में क्या है equal है I hope यह बात पी आप लोगों को समझ में आगी होगी तीसरे वाला question को solve करते हैं तो इसको भी solve करने का हमारे को तरीका पता है कि हम क्या करेंगे कि पहले दोनों के denominators को equal बनाएंगे तो इसको क्या बनाएं तो 5 बनाने के लिए इसको 5 से multiply करना पड़ेगा नीचे भी 5 से तो minus 10 upon 5 बन गया अब यह माइनस 13 upon 5 दोनों के denominator से equal बन चुके अब numerator को compare करेंगे numerator को compare करने के लिए में क्या करना पड़ेगा जिसका numerator चोटा है ठीक है मतलब जिसका numerator बड़ा है वह रहता नमबर बड़ा हो जाएगा तो देखो minus 13 यह क्या है चोटा है और minus 10 क्या है बड़ा है क्योंकि negative में जितना बड़ा नमबर होगा उतना ही चोटा हो जाएगा तो यहां पर क्या हो जाएगा minus 10 upon 5 जो कि actual में कितना था minus 2 यह क्या होगा greater होगा I hope यह बार भी आप लोगों को समझ में आगी होगी अब पहले हम यह बेख लेते हैं तो देखो यहां पर दोनो negative होते हैं तो यहां भी मैंने concept समझाये था कि दोनो रहस्तन नमबर अगर positive हो या दोनो रहस्तन नमबर negative हो तो यह दोनों के दोनों क्या होते है positive रहस्तन नमबर होते हैं और हमने यह भी समझाता कि positive रहस्तन Internet इसको equal बनाना है, तो equal किसके बनाइँगे 3 और 8, इसको अगर हमारे को 24 के इकवल बनाना है, मैंनस 8 को, तो क्या करना पड़ेगा, मैंनस के 3 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा, तभी तो माइनस माइनस प्लस का 24 बनेगा और उपर भी माइनस के 3 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा तो यह बन गया माइनस का 15 अपॉन 24 अब देखो इन दोनों में जिसका नुमिनेटर चोटा बढ़ा है वो रहसता नंबर बढ़ा होगा तो माइनस 15 क्या है माइनस 16 से देखो यहां पर भी डिनोमिनेटर को दोनों को इकवल बनाना तो यहां पर देखो इन दोनों का LCM लोगे तो LCM इनका जो निकल के आएगा वो आएगा 90 तो इसको भी 90 बनाना इसको 90 बनाने के लिए क्या करें 10 से मल्टिप्लाई करें 10 से तो यह बन गया माइनस 80 अपॉन 90 और इसको 90 बनाने के लिए क्या करें 9 से मल्टिप्लाई करें और इसको भी 9 से मल्टिप्लाई करें तो यह हो गया उपर 81 और नीचे कितना हो गया 90 अब देखो माइनस 80 और माइनस 81 में से कुन बड़ा है माइनस 80 क्योंकि यह नेगटिव में छोटा है इसलिए यह बड़ा ह तो माइनस 80 एक्चुल में किसका नंबर था इसका था तो यह वाला क्या हो जाएगा ग्रेटर हो जाएगा आई होप यह सारे क्यों भी आप लोगों को समझ में आगए इनको भी आप नौट कर लीजिए इसी के साथ आज का लेक्चर हमारा खतम होता है अगर आप लोगों को व